नमस्कार दोस्तों, आपको मेरा यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है जिसका नाम है Buy Sell Signal Software. अगर आप शेयर मार्केट में काम करते हैं और लॉस से परेशान हैं या फिर आप जितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना रिटर्न आपको नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा सा टाइम निकाल के मेरा वीडियो को देख लीजिए, शायद ही आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है। आज को मैं एक्सिस बैंक फ्यूचर का ऊपर बेस करके एक चार्ट एक्सप्लेन करने जाऊंगा और इसमें मैं आपको समझाऊंगा जो मार्केट में कितना कॉल बनता है, उसमें से कौन-कौन कॉल अचीव होता है, कौन सा कॉल अचीव नहीं होता है, कैसे हम लोग उसको आइडेंटिफाई करेंगे। क्योंकि जैसे हम लोग को सबको पता है मार्केट में कॉल तो बहुत सारा बनता है, उसमें से कुछ कॉल ही अचीव होता है, मैक्सिमम कॉल अचीव नहीं हो पाता है। तो हम लोग कैसे उसको आइडेंटिफाई करेंगे, तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। तो वीडियो को थोड़ा टाइम निकल के अंत तक देखिए, शायद आपको कुछ बेटर लगे। और वीडियो स्टार्ट करने का पहले एक बार बता देना चाहता हूँ, अगर आप न्यू है, अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो जैसे हम लोग एलिस ब्लू का साथ काम करते हैं, एलिस ब्लू, एलिस ब्लू काफ़ी अच्छा ब्रोकर कंपनी है, तो आप एलिस ब्लू के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। और अगर आप हम लोग का थ्रू एलिस ब्लू में अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको हम लोग का तरफ से व्हाट्सएप में लाइव ग्रुप सपोर्ट मिलते रहेगा। तो एलिस ब्लू का लिंक मेरा च-, वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप फॉर्म को फिलअप कर दीजिएगा। एलिस ब्लू का तरफ से आपका पास फ़ोन चला जाएगा। जो भी डाउट या क्वेरीज है आप एक बार कर लीजिए, अगर आपको सेटिस्फेक्शन आता है तो ही ज्वाइन होइएगा, अदरवाइज ज्वाइन होने का ज़रूरत नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं सॉफ्टवेयर को ऊपर लेके। जैसे एक्सिस बैंक का ये मैं आपको 3 तरीके का चार्ट आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। तो सॉफ्टवेयर पहले करता क्या है, सॉफ्टवेयर का काम होता है ये मार्केट का बायर्स एंड सेलर्स को फिल्टर करता है एंड ट्रेंड का ऊपर डिपेंड करके आपको ऑटोमेटिकली सिग्नल देता है, जो कहाँ पर बाय करना है, कहाँ पर सेल करना है, टारगेट क्या रखना है, एग्जिट कब करना है, ईच एंड एवरीथिंग। अब हम लोग जैसे देखते हैं कुछ कॉल अचीव होता है, मैक्सिमम कॉल अचीव नहीं होता है, तो कैसे हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे। तो देखिए सबसे पहले एक्सिस बैंक में हम लोग का सॉफ्टवेयर ने 3 तारीख को फर्स्ट एक सेलिंग का कॉल दिया था। तो जब भी कोई सेल का कॉल बनेगा, यहाँ पर राइट साइड में देखिए लिख के आ रहा है जो सेल 803.4, इस वैल्यू का ऊपर आपको सेल करना है। नीचे में देखिए T one, T two, T three target and ये सेल बोल के जो ऊपर में लिख के आ रहा है ये आपका स्टॉप लॉस। अब हम लोग को पता कैसे चलेगा जो ये कॉल कितना जेन्युइन था, किस बेसिस में मुझे ट्रेड करना है। तो इसमें कुछ कंडीशन होता है, जिसमें से फर्स्ट कंडीशन नीचे का जो रिबन है उसका कलर को आपको देखना है, जो रेड है या नहीं। सेलिंग का टाइम रिबन रेड रहेगा, बाइंग का टाइम ग्रीन हो जाएगा। तो सेलिंग का टाइम नीचे का रिबन रेड होना चाहिए था, तो रेड ही है, तो फर्स्ट कंडीशन मैच हो गया। सेकेंड कंडीशन, सेल का कॉल का पहले एक स्टार बनेगा, वो भी रेड कलर का, जो आपको यहाँ पे दिख रहा है। मिडिल में दो पिंक कलर का क्रॉसओवर लाइन आपको दिख रहा है, जो पहले से पिंक होकर नीचे गिर रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है नीचे का जो लाइन इंडिकेटर है वो व्हाइट लाइन का नीचे मूवमेंट होना चाहिए।
भले इसका कलर कुछ भी हो, ऑब्वियसली रेड मतलब सेलर स्ट्रॉन्ग है और ग्रीन मतलब बायर्स बढ़ रहा है, बट वाइट लाइन का नीचे है या ऊपर है, दैट इज़ द फैक्टर. तो दस बजकर पैंतीस मिनट पे जो कॉल बना था, यहाँ पर जो तीन से चार कंडीशन मुझे देखना था, उसमें से पहला कंडीशन स्टार, नीचे का रिबॉन सेकंड कंडीशन, और ये लाइन इंडिकेटर वाइट का नीचे होना चाहिए। तीन वाइटल है। और उसका साथ साथ अगर आप मिडिल का दोनों लाइन क्रॉसओवर होकर पिंक होते नीचे जाते हुए दिखाई दे रहे हैं तो ये भी आपके लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। मतलब दस बजकर पैंतीस मिनट का कॉल स्ट्रॉन्ग कॉल था, जहां पर आप एंट्री लेते तो आपको अपना प्रॉफिट यहाँ पर दिख रहा था। आप अपना टारगेट लेके यहाँ से इजीली निकल सकते थे। अब उसका बाद आइए देखिए कॉल कैसे बनता है। फिर कॉल बना आपका बारह बजकर पंद्रह मिनट पे। अब एक कॉल कितना जेन्युइन है, जैसे नीचे का रिबॉन मुझे रेड दिख रहा है तो ये first negative point. Secondly buy का कॉल का पहले कोई स्टार नहीं है, एंड थर्डली ये लाइन भी देखिए वाइट लाइन का ऊपर नहीं गया, तो लॉजिकली ये कॉल सही नहीं है। उसके बाद देखिए ये जो सेल का कॉल बना है इसका पहले भी स्टार नहीं है, और यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है जो ये लाइन ग्रीन होके जीरो को तोड़ने जा रहा है, तो इस टाइम भी आप यहाँ पर एंट्री नहीं ले सकते। उसके बाद देखिए थर्ड जो बाय का कॉल बना था यहाँ पर, अब इसमें भी नेगेटिव पॉइंट है। देखिए इस कॉल का पहले भी कोई स्टार नहीं है, बाकी का कंडीशन मैच है, नीचे का रिबॉन ग्रीन है, लाइन न्यूट्रल का ऊपर है, बट स्टार नहीं है, तो ये भी आपके लिए नेगेटिव पॉइंट है। फोर्थ जो सेल का कॉल है, अब इसमें क्या नेगेटिव पॉइंट है, देखिए यहाँ पर लगभग चार सारा कंडीशन मैच था, बट जनरली हम लोग क्या बोलते हैं, जो ये जो ब्लू कैंडल है इसका लो का नीचे जब तक मार्केट क्लोज नहीं होता है कोई भी कैंडल, जनरली ये जो कैंडल बना था ये एक कैंडल में नीचे तो गया बट इसका क्लोजिंग ऊपर हुआ है। ये जो ब्लैक कैंडल दिख रहा है this is the hollow candle. तो क्लोजिंग नहीं होने का मतलब है काफ़ी हद तक ये आपके लिए रिस्क हो सकता है। तो अल्टीमेट देखिए मार्केट घुमा दिया। और लास्ट जो बाय का कॉल बना, आप इसमें ध्यान से देखिए, ये बाय का कॉल में पहले स्टार बना है, नीचे का रिबन ग्रीन हुआ है और ये लाइन भी न्यूट्रल को ब्रेक करके ऊपर किया है, और फाइनली ये जो कैंडल है ये ब्लू कैंडल का हाई का ऊपर मूवमेंट किया है। तो मैं यहाँ पर बाय में एंट्री ले सकता हूँ। तो सुबह से देखिए कितना सारा कॉल बना, मिडिल में फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ चार जो कॉल बना चारों एज पर सॉफ्टवेयर रूल आपका परफेक्ट नहीं है। तो इस टाइप से आपको कॉल को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। कॉल बहुत सारा बनेगा बट अगर आपको सही कंडीशन पता है तो आप इजीली एक स्ट्रॉन्ग कॉल को मार्केट में आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो काफ़ी सिंपल टेक्निक है। ये सॉफ्टवेयर आपका पास जब चलेगा LIVE MARKET में, आपको जस्ट कंडीशन को ध्यान में रखना है और जहां पर कंडीशन मैच वाला कॉल दिखे ट्रेड वहीं पर कीजिए, अदरवाइज ट्रेड करने का ज़रूरत नहीं है। एंड फाइनली एक ही चीज़ बोलूँगा, जो कॉल कैसे पता चलेगा उसके लिए आप हम लोग का सॉफ्टवेयर के ऊपर राइट क्लिक करके पैरामीटर में जाके इस अलर्ट बटन को ऑन कर दीजिएगा। तो ये अलर्ट बटन ऑन रखने से जैसे ही कोई कॉल बनेगा आपका स्क्रीन का ऊपर इस टाइप का मैसेज बॉक्स आ जाएगा साउंड के साथ। मतलब आपको एक एक करके कॉल देखने का ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली मैसेज आ जाएगा। आपको अब चेक करना है कंडीशन सही है या गलत है, अगर मैच होता है तो ट्रेड करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। देखिए राइट साइड में जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, लेफ्ट हैंड साइड में जो ब्लू बॉक्स है वहाँ पर भी उसका डिटेल्स दिया हुआ है।
तो आशा करता हूँ वीडियो समझ में आया है। वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मन में जो भी डाउट या क्वेरीज है कमेंट करके पूछिए, या फिर आ, मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। वीडियो के नीचे मेरा डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है या मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी दिया हुआ है। तो मन में जो भी डाउट है या क्वेरीज है आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं या फिर मुझे WhatsApp पे मैसेज भी कर सकते हैं। Thank you, thank you so much. Video कैसा लगा जरूर बोलिएगा, अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। फर्स्ट टाइम चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you, thank you so much.